जब आप यहाँ पे इनिशियल वे में एक लाख रुपए लगाए होते तो आपको सतासी लाख मिले होते, जबकि ये जो डिप में एक लाख रुपया लगाया होता उसको देखिए कितना दो सौ। हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम एक कंज्यूमर डिस्क्रिशनरी smallcap तथा high risky स्टॉक के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो यह वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है और स्टॉक मार्केट से रिलेटेड बहुत सारे लर्निंग आपको सीखने को मिलेंगे। तो वीडियो को पूरा देखें ताकि इस स्टॉक की कंप्लीट जानकारी के साथ साथ लर्निंग भी मिल सके। सो ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो शुरू करते हैं। नमस्ते दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल Wow Invest में आपका दिल से स्वागत है। तो आगे बढ़ने से पहले दोस्तों एक बार मार्केट मूड इंडेक्स को देख सकते हैं और ये एक्सट्रीमली ग्रीड के जोन में है, यानी मार्केट में बहुत ज़्यादा लालच हो चुकी है, लोग खरीदारी पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। तो आप इस समय थोड़ा अलर्ट रहें और स्टडी करें और अपने पोर्टफोलियो को सुधार कर सकते हैं इसमें सेल करके। आपको मेन खरीदारी का जोन ये है, इस वाले जोन में आप दोस्तों स्टडी कीजिए कितने स्टॉक आपने स्टडी करके रखे हुए हैं, जो कि भारी गिरावट में और जब मार्केट में डर हो जाए, लोग डरे हुए हों, तब आप उस टाइम खरीदारी कर सकें। तो ये स्टॉक है दोस्तों Aditya vision ltd और एक बार हम इसका लिस्टिंग डिटेल देख लेते हैं, फिर फर्दर एनालिसिस करते हैं इसके ऊपर। तो ये लिस्टेड हुई थी दोस्तों बारह दिसंबर 2016 को और लिस्टिंग था जो पंद्रह रुपये पचास पैसे के रेट पे और जो इशू प्राइस था वो पंद्रह रुपये था। और वहाँ से देख सकते हैं अभी तीन हज़ार पाँच सौ पैंतालीस का रेट जंप किया है कंपनी ने और रिटर्न आप देख सकते हैं कितना तेईस हज़ार पाँच सौ पैंतीस का रिटर्न जनरेट किया है। ये आप डबल दो डिजिट यहाँ पे काट देंगे तो दो सौ पैंतीस गुना किया है आपके पैसे को। कब से? 2016 से। तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए 2016 से अभी तक में 235 गुना किया है आपके पैसे को। फर्दर डिटेल देखते हैं इसमें। तो ये स्टॉक है दोस्तों Aditya vision ltd, ये छः सौ तीस रुपये अभी करंट रेट चल रहा है और पिछले पाँच दिनों में देख सकते हैं इसने दस परसेंट का रिटर्न जनरेट किया है। पिछले एक माह में देख सकते हैं तेईस परसेंट के करीब रिटर्न जनरेट किया है इस कंपनी ने और पिछले छः माह का रिटर्न देख सकते हैं एक सौ चौंसठ परसेंट के करीब जनरेट किया है, यानी कि आपके पैसे को डेढ़ गुना से ऊपर कर दिया है पिछले छः माह में ही। साल की शुरुआत से देख सकते हैं एक सौ छत्तीस परसेंट का रिटर्न जनरेट किया है इस कंपनी ने और पिछले एक साल में एक सौ उनतीस परसेंट का रिटर्न जनरेट किया है। पिछले पाँच साल में देख सकते हैं यहाँ पे पिछले पाँच साल में इसने आठ हज़ार सात सौ दस परसेंट का रिटर्न जनरेट किया है, यानी आपके पैसे को सतासी गुना किया है। आपने एक लाख लगाया होते तो आपको मिले होते सत्तासी लाख, सतासी लाख रुपए। मैक्सिमम चार्ट में देख सकते हैं 2016 से जब पंद्रह रुपये तीस पैसा यहाँ चला था और यहाँ से दोस्तों देखिए तेईस हज़ार छः सौ छब्बीस परसेंट का रिटर्न जनरेट किया है। मतलब 2000 ये डबल यहाँ से दो डिजिट तक काट देंगे तो इतना गुना पता चल जाएगा, यानी दो सौ छत्तीस गुना किया आपके पैसे को। अगर 2016 में आप वन लाख का इन्वेस्ट करे होते, एक लाख रुपए आप लगाए होते तो आपके पास 236 लाख रुपया हुआ होता, मतलब कि दो करोड़ छत्तीस लाख रुपए आपके पास हुए होते हैं। तो फर्दर यहाँ हम पाँच साल के चार्ट का डिटेल देखते हैं, analysis करते हैं। आप यहाँ देख पा रहे होंगे 2018 से 2020 यानी दो साल तक कंपनी में गिरावट दर्ज हुई है और कितना अंठावन परसेंट के करीब, और ये कंटिन्यू गिरावट का जोन रहा है। आपके एक लाख को इन्वेस्ट को ये पचास हज़ार तक कर चुकी है। अब यहाँ पे दोस्तों एवरेजिंग का कॉन्सेप्ट था, यहाँ पे आपको होल्डिंग करना था, जारी करनी थी। फर्दर उसके बाद का मूवमेंट देख लीजिए। उसके बाद जो कंपनी ने मूवमेंट लिया है, ये मूवमेंट देख सकते हैं सात हज़ार सात सौ बासठ परसेंट का रिटर्न जनरेट किया है, यानी कि आपके पैसे को सतहत्तर गुना किया है, वो भी कितने टाइम में, एक साल के अंदर में। सतहत्तर गुना मतलब एक लाख को सतहत्तर लाख बनाया इस कंपनी ने। और यहाँ पे, यहाँ पे अभी ये सब रिटर्न तो बाकी है दोस्तों। दोस्तों ये जो जोन में, इस जोन में आप देखिए यहाँ पे, इस जोन में जो बाइंग किया होगा, है ना, जो एवरेजिंग किया होगा पचास परसेंट डाउन होने पे, उनको ये रिटर्न कितना बेहतर कंपनी ने प्रोवाइड किया है। तो ये दो साल का जो गिरावट है दोस्तों, ऐसा नहीं है कि छः महीने में और एक साल के अंदर में जो भी है उस हिसाब से पैसे बन जाते हैं। स्टॉक मार्केट है, आपको पेशेंस के साथ कंपनी को होल्ड करना पड़ता है। अच्छी कंपनी फाइंड करना और अच्छे समय तक होल्ड करना, ये इसी से स्टॉक मार्केट में पैसे बनते हैं। तो एक लाख के इन्वेस्ट को यहाँ सतहत्तर बनाया और जबकि एक लाख के इन्वेस्ट को पचास हज़ार बनाया। तो आप देखिए ना डूबने का चांस, अगर आपने एक लाख लगाया तो वो एक लाख ही डूबेगा आपका, लेकिन यहाँ अगर बना तो कितना बना, सतहत्तर लाख रुपये बना। तो ये है स्टॉक मार्केट। और यहाँ फर्दर अभी देखिए, अब ये देखिए दोस्तों, ये सतहत्तर बनाया और उसके पीछे देखिए ये छाछठ लाख बनाया। इस तरह से ये देखिए जितना भयंकर रिटर्न बनाया है आप देखिए गिरावट के जो, ये नहीं कि एक ही डिप में आपने बाई किया, ये सारे गिरावट के मौके थे, ये जहाँ जहाँ खरीदारी, जिसने, जिसने भी खरीदारी किया, आप देखिए यहीं पे पाँच हज़ार छः, देखिए छः हज़ार दो सौ साठ परसेंट का रिटर्न, इस तरह से छः हज़ार छः सौ उनतालीस परसेंट का रिटर्न। तो ये सब पेशेंस के टाइम का जो होल्ड किया, जो पेशेंट टाइम में या फिर जो डीप में खरीदारी किया जब गिरावट हो रही थी पचास परसेंट, उनको ही ये बेनिफिट मिले हुए हैं। अब फर्दर देखिए, फर्दर भी गिरावट दिया है कंपनी ने, ऐसा नहीं कि दोबारा मौका नहीं दिया। अभी देखिए इस हाई पे, मतलब यहाँ पे जो इंटर किया होगा वो सब अभी नुकसान पे बैठे होंगे, कितना पचास परसेंट के। फिर, फिर यहाँ एक लाख को पचास हज़ार बनाया, इन्वेस्टेड अमाउंट को कम किया, गिरावट आई। और ये गिरावट चली कब से, 2021 जुलाई से चली है और जनवरी 2022 तक चली है। मतलब इतने टाइम तक आपको गिरावट झेलना था। तो इसमें आपको एवरेजिंग करना, जब भी इस तरह की गिरावटें आएँ तो आपको एवरेजिंग करें या फिर आप खरीदारी के लिए विचार बनाएं। तो ऐसा नहीं है, अभी आप सोचिए जिसकी एक लाख के अमाउंट को सतहत्तर लाख रुपए बना दिया तो क्या वो प्रॉफिट नहीं बुक करेगा? यहाँ से बहुत ज़्यादा नहीं तो कम से कम अगर यहाँ से सत्रह लाख भी निकाल ले अपना, एक लाख के बजाय सत्रह लाख निकाल लिया और साठ लाख को इन्वेस्टेड छोड़ दिया। तो जो बड़े बड़े इन्वेस्टर होते हैं जिनका बहुत ज़्यादा अमाउंट इन्वेस्टेड होता है दोस्तों, तो ऐसे हाई पे प्रॉफिट बुकिंग होती ही होती है। आप अपने आप को ही फील करके सोचो ना, आप अगर एक लाख यहाँ इन्वेस्ट करते हो, सतहत्तर लाख बनता है, तो क्या आप प्रॉफिट बुक नहीं करोगे?
हर कोई थोड़ी अमाउंट में प्रॉफिट बुक करेगा, अपना जितना लगाया उतना तो निकाल ही लेगा, है ना। एक लाख ही भी नहीं या सात लाख भी निकाल ले, दस लाख भी निकाल, तब भी सत्तर लाख, तो इतना गिरावट पचास परसेंट तक प्रॉफिट बुकिंग हुई है। फिर यहाँ से कंपनी मूव करना स्टार्ट करी है, उसको भी हम देखते हैं यहाँ पे। अब यहाँ से फिर फर्दर देखिए, यहाँ यहाँ से जो कंपनी ने जर्नी लिया है उसको देखिए कितना चार सौ परसेंट का रिटर्न जनरेट, यानी चार गुना किया है पैसे को। तो ये भी एवरेजिंग और बाई करने का जोन बेहतर था। ऐसा भी नहीं है दोस्तों कि ये सीधे यहाँ से पहुँच गई, यहाँ गिरावट बीच बीच में भी दर्ज हुई है। आप देखिए यहाँ से देखिए, यहाँ से यहाँ तक में कितना उन्नीस परसेंट का गिरावट दर्ज किया है। यहाँ देखिए दोस्तों, जुलाई 2021 से जुलाई 22 तक ये कंटिन्यू गिरावट का जोन यहाँ से यहाँ तक है, और यहाँ कितना पैंतालीस परसेंट, मतलब पचास परसेंट, चालीस परसेंट, पैंतालीस परसेंट, इस तरह से करके पचास परसेंट है ना, तैंतालीस, ये पूरा का पूरा ये गिरावट का जोन रहा है। फिर जब यहाँ मूवमेंट कंपनी ने लिया तो फिर अब अगले जगह ये मतलब कि देखिए आप यहाँ पे चल रही थी, फिर थोड़ा सा जंप ली, फिर यहाँ पे आई, फिर थोड़ी सी जंप, फिर तो ये साइड वे जब चलता है उसी टाइम आपको विचार करना होता है। और यहाँ पे देखिए आप, अब ये जो डिप था दोस्तों, ये इस डिप में जिसने जिसने भी बाई किया उसका देख रहे हैं आप दो सौ गुना किया पैसे को। आप डबल डिजिट काट दें यहाँ पे बीस हज़ार सड़सठ परसेंट का रिटर्न कंपनी ने बना के दिया है, दो सौ गुना किया है। और ये टाइम देखिए आप दो हज़ार बीस से दो हज़ार तेईस, तीन साल का टाइम। तो ये गिरावट का बड़ा जोन था जिसमें अच्छी खासी गिरावट दर्ज हुई थी। और जबकि पाँच साल की पूरी यहाँ से यहाँ पे जो होल्डिंग करके और यहाँ तक जो बैठा है कंप्लीट, उसको कितना आठ हज़ार सात सौ परसेंट यानी सतासी गुना किया। तो कहाँ सतासी गुना और कहाँ दो सौ गुना। जब आप यहाँ पे इनिशियल वे में एक लाख रुपए लगाए होते तो आपको सतासी लाख मिले होते, जबकि ये जो डिप में एक लाख रुपया लगाया होता उसको देखिए कितना दो सौ लाख मिले होते, मतलब दो करोड़ रुपए का हिसाब किताब यहाँ से हो गया होता अगर एक लाख का इन्वेस्ट हुआ होता तो। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही डिप आया और इतना रुपये बन गए। अभी अब देखिए यहाँ पे ये देख रहे हैं एक सौ एक सौ अड़तालीस गुना किया पैसे को, यहाँ देखिए एक सौ पैंतीस गुना किया पैसे को, सब एक करोड़ के ऊपर का हिसाब है। एक सौ बासठ गुना, एक सौ उनहत्तर गुना, एक सौ सत्तर गुना, इस तरह से देखिए आप एक सौ चौंसठ गुना, एक सौ पैंसठ गुना, इस तरह से कंपनी ने एक सौ छत्तीस गुना, तो एक करोड़ छत्तीस लाख रुपए बने, जबकि हम तो दो सौ का दिखा रहे थे, यानी दो करोड़ सीधा सीधा बना। तो उस हिसाब से आप इस पर स्टडी कीजिए। और ऐसी कंपनियां हैं, अब इनका बिजनेस भी आपको देखना क्या बिजनेस करती हैं ऐसा कि इतना बेहतर रिटर्न जनरेट कर रही है, है ना, जबकि ये कोई प्रोडक्ट नहीं बनाती है, सिर्फ सेल करती है। अच्छी अच्छी कंपनी, अच्छे अच्छे ब्रांड के जो प्रोडक्ट हैं उनको सेल करती है। अब यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, ये दो हज़ार उन्नीस में भी कितने रुपये चल रही थी, साठ रुपये पे दो हज़ार उन्नीस में, है ना। जबकि ये गिरावट का जोन आया तो यहाँ देखिए आप कितना सत्रह रुपये तक लो टच की है, सत्रह रुपये बीस पैसे। और कहाँ सत्रह रुपये बीस पैसे दो हज़ार बीस में, अभी दो हज़ार तेईस लास्ट चल रहा है, और देख सकते हैं तीन हज़ार छः सौ तीस का अमाउंट टच कर चुकी है। फर्दर डिटेल देखते हैं इसमें। हम इसकी वेबसाइट पे visit किए हैं दोस्तों। यहाँ देखिए एयर कंडीशनर है, गीज़र है, और ये इस तरह से हीटर, टेलीविज़न है ना, यहाँ पे देख सकते हैं लैपटॉप है, इस तरह से ओवन है, बहुत ये होम जितने भी इस तरह के प्रोडक्ट हैं, इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट सारे कुछ वैक्यूम क्लीनर वगैरह, ये सारे कुछ ये कंपनी सेल करती है। और इसके यहाँ पे टॉप ब्रांड में देख सकते हैं क्या क्या है इसके पास। वोल्टास है, वीवो के जितने प्रोडक्ट हैं, वी गार्ड के जितने प्रोडक्ट हैं, ये सारे प्रोडक्ट कंपनी सेल करती है। उषा का हो गया, आगे देखिए आप टी सी एल का हो गया, और सिम्फनी के जितने प्रोडक्ट हैं वो सेल करती है, सोनी के जितने प्रोडक्ट है सेल करती है, सैमसंग के प्रोडक्ट जितने हैं वो सेल करती है कंपनी। ये रियलमी के जितने प्रोडक्ट हैं, फिलिप्स है, पैनासोनिक के हैं, ओप्पो को देखें जितने प्रोडक्ट हैं ओप्पो के, जनरल करके है उसका प्रोडक्ट है, मर्फी रिचर्ड के जितने प्रोडक्ट हैं, माइक्रोसॉफ्ट से रिलेटेड जितने प्रोडक्ट आते हैं वो सब, एम आई के आप देख सकते हैं, एम आई के सारे ब्रांड ये सेल करती है। यहाँ पे एल जी के जितने प्रोडक्ट हैं, लेनोवो के जितने प्रोडक्ट हैं, ये सारे कुछ ये सेल करती है अपने शोरूम में। यहाँ पे हिटैची का देख सकते हैं, एसी वगैरह जो आता है, हायर का देख सकते हैं, हीरो का फोर्ब्स देख सकते हैं, वाटर फिल्टर वगैरह आता है, डेल का देख सकते हैं, बॉस के जितने प्रोडक्ट आते हैं, बजाज के जितने प्रोडक्ट आते हैं वो सारे ये सेल करते हैं। जितने प्रोडक्ट आते हैं, एप्पल के जितने प्रोडक्ट हैं वो सारे इसके टॉप इसके साथ ब्रांड ब्रांड है इसके। एसर के देख सकते हैं यहाँ पे, I F B का ब्रांड जितने आते हैं, जे बी एल के जितने आप स्पीकर वगैरह देख रहे होंगे, ये सारे कुछ सेल करती है। पावर रब करके है और ये ब्लू स्टार करके है, इसके भी वाटर फिल्टर वगैरह आते हैं, फेबर करके है, यहाँ पे हैवेल्स है, गोदरेज है। तो इस तरह से दोस्तों आप visit करिए वेबसाइट पे और जितना बेहतर स्टडी करेंगे उतना बेहतर आप इन्वेस्ट कर पाएंगे और जितना सीखेंगे उतना रिस्क को कम कर पाएंगे। फर्दर डिटेल देखते हैं इस कंपनी के। तो इसको देख सकते हैं, ये Aditya vision ltd जो है वो इनकॉर्पोरेट हुई थी उन्नीस सौ निन्यानवे में और ये इंगेज्ड है ट्रेडिंग करने में इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम्स को, सभी तरह के जो इलेक्ट्रॉनिक आइटम हैं उनके कंज्यूमर को डायरेक्ट सेल करती है और ये एक रिटेल कंपनी के थ्रू जितनी भी फैसिलिटी मिलती है वो डायरेक्टली प्रोवाइड करती है। और इस कंपनी के पास देख सकते हैं मोर देन टेन थाउजेंड प्रोडक्ट्स हैं, दस हज़ार से ऊपर के प्रोडक्ट्स हैं जो digital gadgets like mobile phone, laptop, tablet, entertaining solution में भी प्रोवाइड करती है। टेलीविज़न है, साउंड बार है, होम थिएटर वगैरह है, कैमरा है, accessory for home appliance like air conditioner, refrigerator, ये सारा कुछ प्रोवाइड करती है। रेवेन्यू स्प्लिट भी देख सकते हैं यहाँ पे, अप्लायंस और इंटरटेन सोल्यूशन से 69% के करीब रेवेन्यू जनरेट करती है, डिजिटल गैजेट से 19% और अदर से 12%। तो यहाँ पे ठीक है, डाइवर्सिफाई इसने किया है। यहाँ पे इसके शोरूम देख सकते हैं, ओपन 26 शोरूम 2023 में ओपन किया है इसने। 11 शोरूम बिहार में है, 12 शोरूम झारखंड में और 3 यूपी में। यहाँ पे आप देख सकते हैं 12 शोरूम अभी 2024 के हिसाब से ओपन करने वाली है और टोटल इसके पास 117 शोरूम हो जाएंगे। तो इस हिसाब से दिन पे दिन खोलती ही जा रही है अपने शोरूम्स को। और फर्दर डिटेल देखिए, मार्केट पोजीशन क्या रहा है इसका। मार्केट पोजीशन यहाँ देख सकते हैं 50% होल्ड करती है मार्केट का जितना भी ये इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स सेल किया जाता है बिहार में, और फर्दर ये धीरे धीरे इंक्रीज करती जा रही है। यहाँ पे कस्टमर बेस देख सकते हैं, company retail products 100 plus India's के जो national consumer durable and electronic brands हैं like Samsung, LG, Sony, Panasonic है ना, फिलिप्स, वोल्टास और एमंग्स अदर, इन सारे को लेकर के ये कस्टमर बेस बनाती है अपना।
प्रमोटर का होल्डिंग जो प्लेस्ड था उसको इन्होंने जीरो कर दिया, ये भी बेहतर साइन है। और इनका फोकस भी देख सकते हैं, यहाँ पे फोकस करती है कंपनी क्या आ, सेलिंग को अपने बढ़ा बढ़ाने के लिए और अपने सर्विस को प्रोवाइड करने के। आप इनकी वेबसाइट पे फ़ोन नंबर वगैरह ऑलरेडी दिया है, वहाँ अकाउंट भी बना सकते हैं, वहाँ से डायरेक्ट आप सेवाएं ले सकते हैं। और फर्दर डिटेल यहाँ देखते हैं हम। मार्केट कैप देख सकते हैं चार हज़ार तीन सौ सत्तर करोड़ के करीब है। करंट प्राइस आपने देखा तीन हज़ार छः सौ तैंतीस है। हाई इसने एनुअली लगाया है कितना तीन हज़ार सात सौ चालीस का और एनुअली लो लगाया है एक हज़ार दो सौ बावन का। स्टॉक का पी देख सकते हैं फिफ्टी नाइन पॉइंट सिक्स है और बुक वैल्यू यहाँ देख सकते हैं वन फोर्टी एट रुपीज़ है। और डिविडेंड यील्ड भी प्रोवाइड करती है कंपनी माइनस है zero point two one percent का डिविडेंड यील्ड है। आर ओ सी ई देख सकते हैं बावन दशमलव दो परसेंट के करीब है। R O E fifty nine point six percent है। फेस वैल्यू टेन का है, चूँकि कंपनी अभी स्प्लिट नहीं किया है तो जब भी इसमें स्प्लिट होगा आपको फ़ायदा मिलेगा, टेन टाइम्स आपके शेयर इंक्रीज हो जाएंगे। तो फर्दर डिटेल देखते हैं यहाँ पे। यहाँ पे प्रोज देख सकते हैं, company expected good early return जो प्रोवाइड करती है। और यहाँ पे सी ए जी आर कितना eighty seven point three percent C A G R पिछले पाँच सालों से ये जनरेट करके दे रही है कंपनी। तो company has good return, R O E कितना पिछले तीन साल से पचपन परसेंट के करीब। Company has maintain healthy dividend amount twenty one point three percent और मीडियन सेल्स ग्रोथ कर रही है ट्वेंटी सेवन परसेंट के करीब पिछले टेन ईयर्स से। तो कॉन्स भी देख सकते हैं यहाँ पे, कॉन्स कह रही है कंपनी ट्रेडिंग अपने चौबीस गुना महंगा ट्रेड कर रहा है, ये आप देख सकते हैं। और प्रमोटर की जो होल्डिंग हुई है ये डिक्रीज हुई है। यहाँ पे पीयर्स कंपनियां देख सकते हैं, अडानी इंटरप्राइजेज और इस तरह से सारी ये टॉप पे चल रही है अडानी इंटरप्राइजेज, जबकि ये सबसे लो पे है। तो यहाँ से यहाँ जो डिसाइड होता है दोस्तों वो मार्केट वैल्यूएशन के हिसाब से होता है। चूँकि अभी ये चार हज़ार तीन सौ उनहत्तर करोड़ की कंपनी का मार्केट साइज है और ये सोचिए अगर बत्तीस लाख के करीब अगर इंक्रीज किया तो कितना परसेंट इसका बने। प्रॉफिट लॉस में यहाँ देख सकते हैं दो हज़ार बारह में कंपनी कितना, दो हज़ार सोलह में तो लिस्ट हुई लेकिन दो हज़ार बारह से डिटेल देख लेते हैं। सेल्स कितना उनहत्तर करोड़ के करीब सेल्स इसने जनरेट किया था और जिसको इंक्रीज करके इसने दो हज़ार पंद्रह में वन सेवेंटी नाइन करोड़ के करीब ले गई। आगे यहाँ देख सकते हैं आप दो हज़ार सोलह में फिर दो सौ चालीस करोड़ और इस तरह से इंक्रीज करके यहाँ पाँच सौ चौंसठ करोड़ के करीब सेल्स अपना जनरेट की है। और दो हज़ार बीस से आगे देख सकते हैं यहाँ पे दो हज़ार बीस में सात सौ उन्यासी करोड़ के करीब सेल्स जनरेट कर रही थी और जिसको इंक्रीज करके कंपनी ने एक हज़ार पाँच सौ अठहत्तर करोड़ अभी मार्च चौबीस का आटा आना बाकी है तब तक कर चुकी है। और यहाँ तेईस में देख सकते हैं एक हज़ार तीन सौ बाईस करोड़ का सेल्स कर चुकी है मार्च तक। तो सेल्स तो बहुत बेहतर कर रही है कंपनी। नेट प्रॉफिट भी देख सकते हैं यहाँ दो हज़ार बीस में चौ-, चौदह करोड़ के करीब था और चौंसठ करोड़ दो हज़ार तेईस और दो हज़ार चौबीस में अभी आना डाटा बाकी है और बढ़ के ही आएगा, लेकिन तिहत्तर करोड़ के करीब प्रॉफिट जनरेट कर चुकी है। तो ये पिछले साल से भी काफ़ी बेहतर है। तो इस तरह से ये साल दर साल कितना बेहतर इंक्रीज कर रही है, कहीं डीप आपको देखने को नहीं मिल रहा है। बैलेंस शीट देख सकते हैं, ये भी करोड़ के फिगर में है। दो हज़ार बीस में हम देख सकते हैं रिजर्व कंपनी के पास पच्चीस करोड़ के करीब रिजर्व था, जिसको बढ़ा करके कंपनी ने एक सौ छियासठ करोड़ के करीब दो हज़ार तेईस में रिजर्व जनरेट किया है कंपनी ने।
और बोरोइंग देख सकते हैं यहाँ पे चौंतीस करोड़ के करीब था, इसको भी इंक्रीज करके चार सौ एक करोड़ के करीब ले गई है। तो बोरोइंग तो यहाँ ज़्यादा है कंपनी के पास, बट फिर भी ग्रोथ कर रही है। हाँ, कंपनी नए नए शोरूम ओपन कर रही है तो हो सकता है उसके लिए आपको बोरोइंग लेकर के आगे ग्रो करने का प्लान बना रही हो, लेकिन रिजर्व को थोड़ा और इसको ज़्यादा होना चाहिए था। फर्दर डिटेल देखते हैं यहाँ पे। शेयर होल्डिंग पैटर्न देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे 2017 में कंपनी के पास जो प्रमोटर थे उनके पास 55 परसेंट के करीब होल्डिंग थी और इन्होंने धीरे धीरे अपना देखिए यहाँ पे छप्पन परसेंट के करीब 2020 में अपना एक परसेंट स्टेक बढ़ाया, जबकि डीआई और एफआई दोनों ने यहाँ नहीं थे। पब्लिक ने चौवालीस परसेंट होल्ड किया था और यहाँ पे इन्होंने अपना कम किया। और यहाँ देख सकते हैं 2020 में जो छप्पन था उसको इंक्रीज करके कंपनी 2021 में तिहत्तर परसेंट के करीब होल्ड बढ़ाया होल्डिंग अपनी, और फिर 22 में भी बढ़ाया, फिर 23 में डाउन किया है। और एफ I D I देख सकते हैं यहाँ तक नहीं थे 2022 तक, दोनों नहीं थे यहाँ पे। पब्लिक अपनी होल्डिंग थी और पब्लिक ने जब सेल किया यहाँ पे तो कंपनी ने उसको होल्ड किया। यहाँ देख सकते हैं जब पब्लिक 43 था और वहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग किया 2021 में, तो फर्दर कंपनी के प्रमोटर्स ने इसकी खरीदारी की और शेयर का धीरे धीरे, क्योंकि रेट पता होता है प्रमोटर को कंपनी कितना ग्रो करने वाली है, तो उस हिसाब से अपना स्टेक इन्होंने बढ़ाना शुरू किया। और फर्दर अभी एट प्रेजेंट देख सकते हैं क्या है, यहाँ तिहत्तर से जो अपना स्टेक यानी अब प्रमोटर अपनी प्रॉफिट बुक कर रहे हैं तो यहाँ एफ आई और डी आई भी इंटर किए और फर्दर इन्होंने भी अपना थोड़ा थोड़ा स्टेक बढ़ाया, जबकि ये चार परसेंट के करीब डी आई आ चुके हैं। पब्लिक ने अपना छब्बीस परसेंट से ये भी अपना स्टेक धीरे धीरे बढ़ाई है। यहाँ देख सकते हैं इकतीस परसेंट से तैंतीस परसेंट इंक्रीज किया है। सो ऐसे और भी वैल्यूएबल कंटेंट देखने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और वीडियो पसंद आने से लाइक कर मुझे मोटिवेट भी कर सकते हैं। सो फर्दर डिटेल देखते हैं। यहाँ डिलीवरी पोजीशन हम देख सकते हैं, ग्यारह दिसंबर को नब्बे परसेंट डिलीवरी उठाई गई है और उस टाइम अमाउंट जो था वो छत्तीस सौ एक रुपये का था। फिर बारह दिसंबर को सत्तर परसेंट के करीब डिलीवरी उठाई गई है, जबकि यहाँ देखिए ये अमाउंट पैंतीस चौवन आ गया है। फिर यहाँ पे तेरह दिसंबर को आप देखिए इक्यासी परसेंट डिलीवरी उठाई गई है छत्तीस चौवन पे, और फिर यहाँ चौदह दिसंबर को उनचास परसेंट के करीब डिलीवरी उठाई गई है, जो कि छत्तीस तैंतीस पे है। तो देखिए आप जब अमाउंट जब यहाँ डाउन हो रहा है तो कम उठाया जा रहा है डिलीवरी, जबकि अमाउंट ज़्यादा हो रहा है तो डिलीवरी ज़्यादा उठाई जा रही है। तो ये डिमांड एंड सप्लाई का ही है दोस्तों, जितनी डिलीवरी उठाई जाएगी रेट उसी हिसाब से इंक्रीज होगा, खरीदारी और बिकवाली की जाएगी। अब डिमांड ज़्यादा होगा तो ऑटोमेटिक रेट बढ़ेगा, डिमांड कम होगा तो रेट डाउन होगा। तो उस हिसाब से आप अपना स्टडी करें और फर्दर हम इसमें अभी सपोर्ट लेवल वगैरह भी डिस्कस करेंगे, तो आगे डिटेल चेक करते हैं इसमें। यहाँ पे हम न्यूज़ सेक्शन में देख सकते हैं दोस्तों, सोलह मई 2023 को इसने अपना एक सौ नौवां शोरूम ओपन किया था और झारखंड था और वहाँ पे इंक्रीज किया। फिर तेईस सितंबर को इसने अपना एक सौ छब्बीसवां शोरूम ओपन किया और अभी 22 नवंबर को दो शोरूम ओपन किया इसने, टू शोरूम ओपन किया, कहाँ? उत्तर प्रदेश में और झारखंड में रिस्पेक्टिवली, मतलब दोनों जगह एक एक शोरूम ओपन किया। तो शोरूम अपना धीरे धीरे ये बढ़ाते जा रही है, इंक्रीज करते जा रही है दोस्तों। यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग प्लेज्ड भी देख सकते हैं, अभी जीरो हो गया, पिछले टाइम पे था बट इसको कंपनी ने बिल्कुल जीरो कर दिया, तो ये भी अच्छा साइन है। म्यूचुअल फंड देख सकते हैं, ये H D F C small cap है और ये पाँच लाख इक्कीस हज़ार चार सौ चौरासी क्वान्टिटी में शेयर होल्ड करी है। और हम परचेज रेट भी अभी देखेंगे इसने कितने पे ख़रीदारी की है। तो जितने लोग भी H D F C small cap fund में पैसा अपना लगाते हैं म्यूचुअल फंड में, तो जो उनके मैनेजर होते हैं जो ऐसी कंपनियों को फाइंड करके अपना पैसा उसमें इन्वेस्ट करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं आशीष कचोलिया सर हैं और इन्होंने दो लाख के करीब, दो लाख उनतालीस हज़ार के करीब शेयर उठाया है क्वांटिटी में, एक परसेंट का हिस्सा होल्ड करते हैं। तो ये SEBI का गाइडलाइन है दोस्तों कि जिसमें भी एक परसेंट से ऊपर का होल्डिंग होगा उसको पब्लिकली शो किया जाएगा। तो यहाँ पे म्यूचुअल फंड को देख सकते हैं दोस्तों, ये सत्रह अक्टूबर 2023 को खरीदारी किया है और छब्बीस सौ एक रुपये पे इन्होंने खरीदारी किया है, पंचानवे हज़ार के करीब शेयर। और आगे भी देखते हैं यहाँ पे, यहाँ पे देख सकते हैं दो हज़ार एक सौ निन्यानवे के रेट पे चल रहा था, वहाँ पे पाँच लाख क्वांटिटी में म्यूचुअल फंड वालों ने उठाया था शेयर। यहाँ पे देख सकते हैं ये इकतीस जनवरी को संध्या गुप्ता हैं, उन्होंने चौबीस रुपये के रेट पे उठाया है। इस तरह से ये जो बड़े इन्वेस्टर होते हैं दोस्तों, जो वॉच करते रहते हैं कंपनी का फ्यूचर समझते रहते हैं, स्टडी करते रहते हैं, उन्होंने बहुत, आप देखिए कहाँ चौबीस रुपये के रेट पे उठाया है और अभी तीन हज़ार पैंतीस सौ छत्तीस सौ के करीब कंपनी चल रहा है। कितना यहाँ से बेनिफिट इनको मिला होगा। फर्दर डिटेल देखते हैं कंपनी के। तो यहाँ पे सुपर इन्वेस्टर में हमने आशीष कचोलिया सर को देख ही लिया, इनका छियासी करोड़ के करीब होल्डिंग थी और उस हिसाब से जैसे जैसे ग्रोथ होता है दोस्तों, कहाँ चौदह सौ पे इन्होंने इन्वेस्ट हमने देखा था ना, चौदह सौ के करीब इन्वेस्ट किया था इन्होंने और अभी पैंतीस सौ के करीब चल रही है कंपनी, तो कितना अच्छा जंप हुआ है इसमें। फर्दर डिटेल चेक करते हैं। यहाँ हम कॉर्पोरेट एक्शन देखते हैं दोस्तों। बोनस हिस्ट्री कंपनी ने अभी तक कोई भी बोनस प्रोवाइड नहीं किया है, स्टॉक स्प्लिट भी नहीं किया है, चूँकि फेस वैल्यू अभी टेन का है। तो ये दोस्तों ये ऐसा है कि धीरे धीरे जब भी गिरावट में, बेहतर गिरावट में मौका मिले तभी आप एंटर करें और उस टाइम आपको मौका रहेगा जब भी कंपनी स्प्लिट करेगी तो अपने शेयर को टेन टाइम्स करने के लिए। डिविडेंड हिस्ट्री भी देख सकते हैं दोस्तों, हर साल कंपनी लगभग लगभग डिविडेंड प्रोवाइड कर रही है। आप देखिए दो हज़ार इक्कीस में पाँच रुपये का डिविडेंड प्रोवाइड किया, दो हज़ार बाईस में छः रुपये का और दो हज़ार तेईस में साढ़े सात रुपये का। तो यहाँ आप देखिए जो क्वान्टिटी आपके पास जितनी ज़्यादा होगी उतना अमाउंट आपको एनुअली डिविडेंड आपके सीधे बैंक अकाउंट में क्रेडिट होता रहेगा। तो एक बार सपोर्ट लेवल भी देख लेते हैं, लेकिन उससे पहले दोस्तों एक कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपना महत्वपूर्ण सुझाव दें, वीडियो कैसा लगा आपको। सो सपोर्ट लेवल देखते हैं, पर सबसे पहला सपोर्ट लेवल जो जनरेट हो रहा है दोस्तों वो दो हज़ार नौ सौ इकतालीस रुपये का। अगर इस पर सस्टेन नहीं करती है तो दो हज़ार पाँच सौ तिरासी का अगला सपोर्ट लेवल जनरेट होता है। इन दोनों पे सस्टेन नहीं करती है तो अगला सपोर्ट लेवल दो हज़ार चार सौ नौ का सपोर्ट लेवल है।
और फर्दर दोस्तों गिरावट आती है तो दो हज़ार दो सौ चौवन का सपोर्ट लेवल जनरेट होता है। इन चारों पे सस्टेन नहीं करती है तो फर्दर सपोर्ट लेवल दो हज़ार एक सौ नब्बे का बन रहा है। बट ये सपोर्ट लेवल तो आप नोट करके रखें ही। एक बड़ी अगर गिरावट आती है तो ये सारे सपोर्ट लेवल उस टाइम काम नहीं आएंगे। जब अचानक से बड़ी गिरावट आती है तो उस समय बल्क बाइंग शुरू होती है दोस्तों, और बल्क बाइंग आप भी करें जब बेहतर गिरावट मिले। जब भी पचास परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट की अच्छी गिरावट आए तो उस टाइम ऐसा नहीं है दोस्तों कि आप वेट करने की इतनी बड़ी गिरावट हो गई, क्या हो गया कंपनी में। चूँकि आप देख सकते हैं एक सौ सत्रह स्टोर रूम खुले हुए हैं। अब ये तो नहीं है कोरोना जैसी स्थिति दोबारा पैदा होगी, का नुकसान तो कोई नहीं चाहेगा कि उस तरह का सिचुएशन पैदा हो। बहुत लोगों के परिवार में लॉस हुआ उसका। बट ये है कि जब भी मंदी या इस तरह का कुछ ऐसा एवैक्स आता है, कुछ ऐसी आपदा आती है, तभी जा कर के मार्केट में बड़ी गिरावट आती है। तो उस टाइम भी आप बल्क बाइंग कर सकते हैं। बाकी आप धीरे धीरे छोटी छोटी अमाउंट में एस I P के थ्रू इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं क्वांटिटी के हिसाब से। तो जैसे भी आप देखिए फेस वैल्यू जब भी स्प्लिट करेगी ये तो इसका बाइंग और बढ़ेगी। तो दोस्तों ये वीडियो मात्र लर्निंग पर्पज़ के लिए बनाई जा रही है, इसे खरीदारी या रिकमेंडेशन ना समझें। खरीदारी करने से पूर्व आप अपनी स्टडी जरूर करें, साथ ही वित्तीय सलाहकार से भी जरूर सलाह लें, क्योंकि पैसा आपका है दोस्तों और ये स्टॉक मार्केट है। ऐसा नहीं है कि आप जब रिटर्न मैंने इतना दिखा दिया तो तुरंत जा करके बाइंग कर लिए। नहीं, मैं तो यही कहूँगा कि जितना गिरावट में आप खरीदारी कर सकें, क्योंकि वही है, कोई सतासी गुना ही पैसे को करेगा और कोई दो सौ गुना करेगा। तो आप कोई सतासी लाख, एक लाख को सतासी लाख बनाया, और कोई एक लाख को दो करोड़ रुपए बनाया, तो आप वो देखिए गिरावट का कितना बेनिफिट है कि उसी एक लाख को उसने सतासी लाख बनाया और उसी एक लाख को उसने दो करोड़ बनाया। तो वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और इन्वेस्ट या स्टॉक की जानकारी के साथ। सो थैंक यू दोस्तों।